हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सारे के सारे। आज के इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं, दैट इज लिस्ट के साथ हम ऑपरेशंस करेंगे। क्या करेंगे हम? अब देखो, हम लिस्ट तो पढ़ रहे हैं, अब थोड़ी लिस्ट के साथ कुछ ऑपरेशन किया जाएगा। ठीक, ऑपरेशंस का मतलब यह होता है कि हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप की चीजें लिस्ट के साथ में एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, और जो भी विद्यार्थी हमारी ये सीरीज को लगातार देख रहे हैं उन सब बच्चों को बेनिफिट पहुंच रहा है, बच्चों के फीडबैक्स आते हैं। तो मेक श्योर कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और आप तक ऐसे वीडियोस लगातार पहुंचते रहें। सबसे पहला ऑपरेशन हमारा है that is traversing a list. अब हमें ट्रावर्सिंग अ लिस्ट को पढ़ने से पहले हमें यह जानना पड़ेगा कि भैया ये ट्रावर्सिंग होता क्या है। मैंने कहा वेरी गुड क्वेश्चन तुम्हारा बहुत अच्छा है। तो ट्रावर्सिंग का पहले मतलब समझो। ट्रावर्सिंग का मतलब आप इस प्रकार लिख लो, that is visiting every element, ठीक है, visiting every element and processing it. यानी हमारा जो टारगेट है ट्रावर्सिंग वो ये है कि हमें हर एक एलिमेंट तक पहुंचना है और हमें उसको प्रोसेस करना है, या हम ये कह सकते हैं कि हमें इसको प्रिंट में लेना है, ठीक है, हमें इसको शो कराना है। सो, अब ट्रावर्सिंग का हम सिंटैक्स देखेंगे कि ट्रावर्सिंग कैसे की जाएगी। अब जहां भी बात ऐसी आ जाए कि हमें उसके हर एक एलिमेंट तक जाना है, क्योंकि हमें नहीं पता है हर बार कि कितने एलिमेंट्स होंगे, हमारे एलिमेंट्स फिक्स नहीं है, ठीक है, जहां पर भी कुछ अनसर्टेनिटी की बात आए, ठीक है, या फिर ऐसा हो सकता है कि अगर कभी तीन एलिमेंट हैं कहीं पर तो, तो मैं हम तीन जाएंगे, कहीं अगर चार एलिमेंट है, कहीं पांच एलिमेंट, यानी फिक्स नहीं है। सो हम इस केस में यूज करेंगे लूप्स को यूज करेंगे। किसको यूज करेंगे हम? लूप को यूज करेंगे। सो, यहाँ पर दैट इज फॉर, यह हमारा रहेगा दैट इज कोई भी एक वेरिएबल, फॉर वेरिएबल इन, और यहाँ पर आपकी रहेगी लिस्ट। ओके, इसके बाद इसके बाद आपको हर आइटम को क्या कराना है, प्रोसेस ईच आइटम, ठीक है। और इस कॉलन साइन के बाद आपको ध्यान रखना है इस इंडेंटेशन का, ठीक है, इस इंडेंटेशन का आपको ध्यान रखना है कि जिस लाइन में आपको एक बार सही दोबारा से बता देता हूँ, जहां कॉलन लग जाता है फिर अगली लाइन से ऑटोमेटिक, ये बात का ध्यान रखें, अगर ये हम मानते हैं कि ये हमारा स्टैंडर्ड लाइन है तो अगली लाइन से आपका इतना गैप ऑटोमेटिक जनरेट हो जाता है। ओके, अब ये एग्जांपल्स अगर हम समझेंगे तो बात बहुत अच्छे से हमें क्लियर हो जाएंगे, तो मेक श्योर कि एग्जांपल सही से समझना। एग्जांपल में एक लिस्ट ले लेंगे हम, दैट इज अगर मैंने एक लिस्ट ले ली है यहाँ पर, दैट इज मेरा नाम ही कंटेन कर रही है, फॉर एग्जांपल के लिए V I S H A and L. अगर तुम्हारा नाम भी मुझसे मैच करता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बता देना मुझे। तो हमें क्या कराना, अगर हम इसमें कराना चाहते हैं, ट्रावर्सिंग कराना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, सिंपली फॉर फॉर लिखेंगे। देखो जो सिंटैक्स लिखा है वही आपके सामने करके दिखाऊंगा। एक वेरिएबल कंसीडर कर लेते हैं, कुछ भी ले लेते हैं यार, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं लेता हूँ z, ठीक है, इन लिस्ट का नाम क्या है हमारी, एल लिस्ट है, ठीक है, दैट इज एल।
देन हम लगाएंगे कॉलन साइन। अब हमें क्या करना है, उसका हर एक एक एलिमेंट को प्रोसेस कराना। प्रोसेस कराना मतलब कि प्रिंट कराना है। अब हमारा एलिमेंट है किसके पास, z के पास में आ गया, ठीक है, बिकॉज z वेरिएबल है तो z के पास क्या होगा, एक एक एलिमेंट वो z के पास आता चला जाएगा। So now we will simply print z, ठीक है, क्या करेंगे, प्रिंट z। और साथ में हम क्या कर सकते हैं, कोई लाइक हम इसमें इस तरीके से हमने एक स्ट्रिंग भी इसके साथ में प्रिंट करा दिया। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि जब भी हमारा पहला लेटर आएगा, फॉर एग्जांपल अगर V आएगा तो उसके बाद ये कुछ इस तरीके से I और इस तरीके से ये आउटपुट आपका आ जाएगा। ओके, शायद आपको ये बातें सारी समझ में आई होंगी, ठीक है। या फिर हम इसमें ये भी कर सकते हैं, ऑल्दो ये आपका आउटपुट तो अभी इस वाले केस में कुछ इस प्रकार देगा, तो आप इसको ऐसे ही रहने दो, ठीक है, बिल्कुल बेसिक रखते हैं अभी हम। ऑल्दो मैं आपको ट्रावर्सिंग जो है वो करके दिखा दूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए, ओके। और इसके बाद मैं एक और वीडियो अपलोड कर दूंगा जिसमें आपको ट्रावर्सिंग प्रॉपरली समझ में आ जाएगी। अब next is joining a list, next is number two is joining a list. और कई बच्चे कह रहे थे भैया हमें आपके नोट्स चाहिए हैं, सो उसके लिए बहुत जल्दी एक अच्छी खबर आने वाली है जिन बच्चों को भी नोट्स चाहिए। ऑल्दो आप नोट्स जो है वीडियो के साथ में भी बना सकते हैं। अब ज्वाइनिंग अ लिस्ट के लिए हम इस्तेमाल करेंगे, मैंने आपको एक ऑपरेटर पढ़ाया था बेटा, दैट इज इसका नाम था कंकैटिनेशन ऑपरेटर। क्या नाम था इसका? इसका नाम था कंकैटिनेशन ऑपरेटर। हाँ भैया हमें याद है, और ये प्लस वाला ऑपरेटर था। ओके, तो इसका काम क्या है, हम इसी वाले ऑपरेटर को बुलाएंगे और इससे कहेंगे भाई साहब आपका काम जो था वो दो लिस्ट को ज्वाइन करना था। क्या काम था इनका? काम था ज्वाइन टू लिस्ट, इनको काम सौंपा गया था। अब इनको बुलाएंगे और इनसे अपना काम करवाएंगे। तो एग्जाम्पल में देख लेते हैं किस प्रकार काम करेंगे। अगर हमारे पास एक लिस्ट L1 है जिसमें एलिमेंट्स है वन कॉमा टू कॉमा थ्री, और अगर मान लेता हूँ एक लिस्ट L2 है जिसमें एलिमेंट्स five comma six, five comma six comma seven हैं। अगर मैंने कर दिया बेटा L1 प्लस L2, तो ये बात ध्यान रखना कि जो लिस्ट आपकी पहले आ रही है, अगर L1 पहले तो L1 के एलिमेंट्स पहले आ जाएंगे, that is one comma two comma three, and इसके बाद आपने L2 लिखा हुआ तो L2 के एलिमेंट्स आ जाएंगे, that is five comma six comma seven. तो ये आपकी जो है नई लिस्ट यहाँ से बन गई है, ठीक है। बट आपको ये बात ध्यान रखना है इस केस के अंदर कि जब भी इस केस में आप एक नोट लिख सकते हैं कि जब भी आप प्लस ऑपरेटर को इस्तेमाल करेंगे फिर कंकैटिनेशन को इस्तेमाल करेंगे, तो देखो एक ऑपरेटर को हम कैसे इस्तेमाल करते हैं, हम ऑपरेटर को इस्तेमाल करते हैं दैट इज ऑपरेंड, हम बोलते हैं operand one plus and operand two, ठीक है। तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि both the operands, both the operand should be list, ठीक है, should be list. और लिस्ट के केस की बात कर रहा हूं मैं, क्योंकि अगर आप यहां पर L1 plus डायरेक्टली ऐड करना चाहोगे तो डायरेक्टली आप ऐड नहीं कर सकते हो, ठीक है, ये बात आपको समझनी है। अब आगे बढ़ते हैं, that is number three, and number three is repeating और, और इसे क्या बोल सकते हैं, दैट इज रेप्लिकेटिंग लिस्ट, ठीक है, दैट इज रिपीटिंग और रेप्लिकेटिंग लिस्ट। रिपीटिंग करने का मतलब क्या होता है, पहले मतलब समझ लेते हैं। रिपीट करने का मतलब होता है कि एक चीज को बार बार, ठीक है, रिपीट करने का मतलब होता है कि कोई भी चीज जो है that is more than once अगर उसकी अकरेंस है तो, ठीक है, मोर देन वंस अगर इसकी क्या है अकरेंस। ओके, अब भैया हम ये कैसे करेंगे, तो बेटा मैंने आपको एक ऑपरेटर बताया था, अगर आपको नाम याद आ रहा हो, हम चलें वापस इतिहास के पन्नों में, तो एक ऑपरेटर था जिसका नाम था कुछ कुछ, एक आपका कंकैटिनेशन था, दूसरा क्या था, इट वाज रेप्लिकेशन ऑपरेटर था, ठीक है, क्या था, दैट वाज रेप्लिकेशन ऑपरेटर। और रेप्लिकेशन ऑपरेटर था कौन सा आपका, इट वाज मल्टीप्लाई वाला साइन। अब लोगों भैया ये तो मल्टीप्लाई वाला साइन है, क्या फालतू का सस्पेंस करा दिया। अब सस्पेंस में ही तो मजा आएगा ना। सो, देखो इसको हम इस्तेमाल कैसे करेंगे, एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे कि मैं एक, मेरे पास एक लिस्ट है, दैट इज एक लिस्ट है एल वन, या फिर ले लेता हूँ कुछ भी ले लेता हूँ, इसका नाम for example L S T of one ले लिया मैंने, एंड ये लिस्ट है हमारी वन कॉमा टू कॉमा थ्री। अब अगर मैं चाहता हूँ कि ये मेरी लिस्ट है ये चार बार, ठीक है, फोर टाइम्स मुझे इस लिस्ट के जो एलिमेंट्स है वो चार बार इसी लिस्ट में करने हैं। सो मैं सिंपली क्या करूंगा, that is L S T one into four कर दूंगा। अगर मैं दो बार चाहता हूं तो यहाँ पर मैं इसको हटा के दो कर दूंगा, अगर मैं तीन बार चाहता हूं तो मैं तीन कर दूंगा, अगर मैं वन से ज्यादा, एक बार ध्यान रखना, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा गया मोर देन वंस लिखा हुआ है, ठीक है। अगर मैं चार बार चाहता हूं तो मैं चार कर दूंगा। सो हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा that is it will be one comma two comma three comma one comma two comma three one two three and one two three, ठीक है, एक दो तीन चार। सो ये आपकी चार बार हो गया है। ठीक है, क्या बात समझ में आई? समझ में आई तो लाइक कर देना, ठीक है। हाँ भैया बातें तो आपकी सारी समझ में आ जाती हैं, बस भैया आपकी वीडियो कभी कभार जो है ना थोड़ा वक्त ले लेती है, सो उसके लिए हम बेटा क्षमा के प्रार्थी चाहेंगे, कभी कभार समय लग जाता है, कुछ टेक्निकल इश्यूज हो जाते हैं। सो Next number is that is slicing a list. ठीक है, अब कुछ विद्यार्थी तो जो कह रहे हैं भैया स्ट्रिंग में जो स्लाइसिंग का मजा था वो एक बार वापस से बुला दो, तो मैंने कहा फिर बेटा रुको, अभी लिस्ट में भी आएगी स्लाइसिंग। और स्लाइसिंग का मतलब जिन बच्चों को नहीं पता है हम बिल्कुल बताना चाहेंगे दोबारा आपको, अगर आप दस बार पूछेंगे हम दस बार बताना चाहेंगे। स्लाइसिंग का मतलब आप कुछ इस प्रकार मान लीजिए, जैसे आपकी जो ब्रेड होती है वो कुछ बड़ी होती है, इस प्रकार इतनी बड़ी ब्रेड होती है, लेकिन आप जब ब्रेड खाते हैं तो आपको टुकड़ों में मिलती है। किस प्रकार? टुकड़ों में मिलती है। तो आपने अगर देखा होगा तो वहां लिखा होता है that is slices of bread. क्या लिखा रहता है वहां? That is slices of bread, यानी कि आप ब्रेड के स्लाइस खा रहे हैं। तो भैया क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि अगर किसी भी बड़ी किसी भी बड़ी चीज के छोटे छोटे अगर हम पार्ट में अगर हम उसका कोई एक पार्ट लेना चाहते हैं तो इसी पार्ट को हम बोलेंगे कि ये हमारा क्या है, स्लाइस है। क्या है? ये हमारा स्लाइस है। मैंने कहा वाह तुम बहुत अच्छे हो, बहुत होशियार हो यार, तुम, तुम बिल्कुल सही पकड़ लिए हो। सो स्लाइसिंग का मतलब ये है कि आपका लिस्ट में से अगर आपको एक पर्टिकुलर पार्ट निकालना है तो हम इसको ये बोल सकते हैं दैट इज एक अगर आपको सब पार्ट ऑफ लिस्ट चाहिए, क्या चाहिए? सब पार्ट ऑफ लिस्ट। ठीक है, सब पार्ट ऑफ लिस्ट मतलब आप वही कह सकते हो कि लिस्ट का एक पार्ट। तो हम एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। आपको बस दो चीजों का यहाँ पर ध्यान रखना है, दैट इज ध्यान समझो, देखो कि अगर मेरे पास फॉर एग्जाम्पल के लिए एक लिस्ट है, जैसे मान लेता हूं एल, और आपको यहाँ start stop and another concept is start stop के बाद यहाँ पे आपका आएगा दैट इज, इसको हम कह सकते हैं जो हम डिस्टेंस होगा उसको हम क्या, स्टेप वैल्यू, ठीक है, सॉरी सॉरी माय मिस्टेक, भूल गया था। देखो स्टार्ट क्या है, स्टार्ट एक चीज समझाऊंगा, ध्यान समझना। स्टार्ट का मतलब यहाँ पे है, इसको थोड़ा सा हम नीचे की तरफ आ जाएं, देखो सो स्टार्ट का मतलब है कि आपको वो इंडेक्स लिखना है यहाँ पर, वो इंडेक्स वैल्यू डालनी है जहां से आप स्लाइसिंग को स्टार्ट कराना चाहते हैं। Okay, number two is stop value. अब देखो स्टॉप वैल्यू में थोड़ा सा ध्यान से समझो, काम हो जाएगा। स्टॉप वैल्यू में क्या होता है कि आपको वो इंडेक्स डालना है, वो इंडेक्स वैल्यू प्लस वन डालना होता है। यहाँ पर क्या डालना है आपको, वो index value plus one insert करना है जहां तक कि आप जो स्ट्रिंग है उसको स्लाइस करना चाहते हैं। ठीक है, number three is step value. ठीक है, स्टेप वैल्यू है एस टी ई पी। अब ये भैया स्टेप वैल्यू क्या, स्टार्ट स्टॉप, चलो भैया कॉमन सेंस से हमें समझ में आता है। स्टेप वैल्यू का मतलब ये होता है बेटा कि दो वैल्यू के बीच में, देखो अगर हमारे पास जैसे मैंने लिखा one comma three comma five comma seven, तो इन दो वैल्यू के बीच में कितना डिफरेंस है, टू का, ठीक है, टू का। सो टू कंसेक्यूटिव इंडेक्सेस के बीच में जो डिफरेंस रहेगा, ठीक है, उसको हम बोलेंगे स्टेप वैल्यू। तो क्या बोलेंगे इसको हम, two consecutive इंडेक्स में जो डिफरेंस रहेगा, ठीक है, इंडेक्स में क्या रहेगा, डिफरेंस, उसको हम बोलेंगे हमारी स्टेप वैल्यू। अब देखो एक बात ध्यान रख लेना कि आपकी जो लिस्ट की इंडेक्सिंग होती है बेटा वो पॉजिटिव भी होती है और नेगेटिव भी होती है, सेम एज स्ट्रिंग के केसेस में, ठीक है। जैसे हमने स्ट्रिंग की फॉरवर्ड से की थी वो हमारी पॉजिटिव जाएगी और ये हमारी नेगेटिव जाएगी। एक एग्जांपल से समझते हैं। अगर मैंने यहाँ एक लिस्ट ले ली है, दैट इज एल हमारी लिस्ट है, दैट इज कंफ्यूज आप हो जाओगे इसमें, तो एक काम करते हैं A B C D E F, ठीक है, इनफ इनफ है, इट्स इनफ। अगर हम बेटा इसकी इंडेक्सिंग करें, फॉरवर्ड इंडेक्सिंग अगर हम करें तो हमारे क्या होगा, 0 1 2 3 4 5। अब एक बार ध्यान समझना, अगर आपको किसी पर्टिकुलर लिस्ट की स्लाइसिंग करनी तो कैसे करेंगे, देखो ध्यान समझो, पहले उस वेरिएबल का नाम लिख लो, इसके बाद उसकी आपको स्टार्ट वैल्यू देनी है, देन उसकी स्टॉप वैल्यू लिखो एंड देन उसकी स्टेप वैल्यू लिखो, ठीक है। देखो बाय डिफॉल्ट स्टेप वैल्यू जो वन होती है, बाय डिफॉल्ट स्टेप वैल्यू क्या होती है, वन होती है, ओके। अब देखो अगर मैं चाहता हूं, पहला क्वेश्चन है कि अगर मुझे सिर्फ एबीसी प्रिंट कराना है, क्या प्रिंट कराना है, एबीसी चाहिए, तो मैं एबीसी के लिए क्या करूंगा, एल ऑफ स्टार्ट वैल्यू क्या दूंगा, जीरो, एंड सी देखो आप सी कहाँ है, सी का इंडेक्स टू है। मैंने बोला था स्टॉप वैल्यू हमें जो जहां तक चाहिए उसका एक प्लस वन करना होता है, ठीक है। तो हम कहां तक जाएंगे, हम तीन तक जाएंगे, ओके। और जब आपको स्टेप वैल्यू नहीं स्पेसिफाई करनी है तो आप इसको इस प्रकार भी छोड़ सकते हैं। तो इस वाले केस में क्या होगा, इस वाले केस में ये आपकी डिफॉल्ट वैल्यू कंसीडर करेगा, दैट इज वन, ओके। अगर आप डिफॉल्ट वैल्यू अभी समझ जाओगे तो फंक्शन वाले में बड़ी आसानी होगी कि जब भी वैल्यूज दी नहीं जाती हैं तो जो वैल्यूज ऑटोमेटिकली कंसीडर की जाती हैं उसको हम बोलते हैं डिफॉल्ट वैल्यू, ओके। अब ठीक है भैया, ये बात क्लियर होगी, very good. Next is number two, अगर मैं चाहता हूं यहाँ पर C D E, C D E, तो अब हम क्या करें, नहीं भैया हमको ना सी डी नहीं चाहिए ऐसे तो भैया हम ऐसे नहीं भैया, हमको चाहिए अब ए सी और ई चाहिए, ठीक है। मैंने कहा वेरी गुड, एस चाहिए आपको, ठीक है, हम सब एस करेंगे। सो, इस वाले केस में क्या करेंगे हम, भैया वेरिएबल का नाम लिख दो, लिख दिया बेटा। फिर स्टार्ट कहाँ से भैया, ए जीरो से स्टार्ट है, ओके। और हमें जाना कहाँ तक, हमारा ई जो है वो हमारा ये है, यानी कि फोर इंडेक्स है इसका, क्या इंडेक्स है, ई का इंडेक्स हमारा चार है। सो हम चार में क्या करेंगे, प्लस वन, तो यानी कि हम फाइव तक जाएंगे। बट वेट, यहां पर हमारा ट्विस्ट आएगा, दैट इज कि ए सी और ई में क्या है, एक का डिफरेंस है। कितना डिफरेंस है यहाँ पर, सॉरी दो दो का डिफरेंस है इनके बीच में। बट हमारी default value, default step value क्या है, वन। सो हम क्या करेंगे, अपनी वैल्यू चेंज करेंगे और यहाँ पर हम इसको टू लिख देंगे। क्या कर देंगे हम यहाँ पर, टू कर देंगे। सो हमारा आउटपुट क्या आएगा, it will be A C E.
ओके, आपको स्लाइसिंग द लिस्ट का जो कंसेप्ट है वो उम्मीद करता हूं कि मस्त एकदम क्लियर हो गया होगा। और अगर क्लियर हो गया यार तो कमेंट बॉक्स में ना एक बार कमेंट करके बता देना, ठीक है, क्या कहते हो। चलो, that is next topic is that is copy, copy of a list, that is copy of a list. अब देखो कॉपी ऑफ अ लिस्ट में क्या करना है, सिंपल से ध्यान से समझो। अगर आपका देखो यहाँ छोटी सी डेफिनेशन लिखवा रहा हूं, वो लिख लेना आप पहले कि एक डेफिनेशन है शैलो कॉपी। क्या है? शैलो कॉपी लिखो। और शैलो कॉपी का मतलब ये होता है कि when two variables, when just a second, हमारी राइटिंग थोड़ी सी बिगड़ रही है, when two variables point to the point to the one list in memory, one list in memory, then it is known as, then it is known as shallow copy. क्या बोलते हैं हम इसको? Shallow copy. क्या बात समझ में आया या नहीं आया? ठीक है, नाउ अब एक बात ध्यान रखो, देखो जब भी आप कभी भी शैलो कॉपी बना दोगे, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक लिस्ट है दैट इज एल वन और मैंने इसमें लिख रखा है कि a comma two comma eight comma ten, ये हमारे पास एक लिस्ट है। अब मैंने एक लिस्ट बनाई that is L two equals to L one. तो इस वाले केस में क्या हो गया, इस वाले केस में हमने बना दी शैलो कॉपी। क्या बना दी? Shallow copy. और शैलो कॉपी का मतलब ही सिंपल सा ये है कि आप ये मान लो, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं कि अगर ये हमारी लिस्ट थी, एल वन हमने पहले बना रखा था, ये हमारी लिस्ट इसको पॉइंट कर रही थी, ठीक है। अब जैसे ही हमने ये वाला स्टेप किया सो एल टू भी हमारा इसको ही पॉइंट करने लग रहा है। अब क्या होगा, अब ये चीज आप नोट में नोट लगा के लिख लो कि if you do any changes, if you do, if you perform any changes, अगर आप कोई भी प्रकार के चेंजेस करते हैं अपनी किसी भी लिस्ट में, changes in any of the list, any of the list, it will affect other value, ठीक है। क्योंकि बात क्या है, वैल्यू तो आपकी एक ही जगह है, बस दो लिस्ट जो है उसकी मेमोरी को रेफरेंस कर रहा है, ठीक है। So that's, uh, that's how we copy our list. Okay, अब यहाँ पर ठीक है, एक और तरीका है, ये शैलो कॉपी हो गया। अब एक और तरीका है दैट इज, इसको हम लिख सकते हैं मेथड नंबर टू।
और इस मेथड को हम कहते हैं दैट इज डीप कॉपी। क्या है ये? डीप कॉपी है। देखो फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास एक वेरी, जैसे मेरे पास एक लिस्ट है नंबर वन नाम से, या ऐसे छोड़ो वैल्यू वन ले लेता हूं, ठीक है, one comma two comma three comma four. अब मुझे इसकी कॉपी क्रिएट करनी है, क्या करनी है मुझे इसकी कॉपी क्रिएट करनी है, तो मैं सिंपल क्या करूंगा, एक दूसरा वेरिएबल लिया मैंने value of two equals to list of value one. So ये क्या तरीका था, ये हमारा मेथड है that is deep copy create करने का। कैसे कॉपी क्रिएट करने का, डीप कॉपी क्रिएट करना। सो, उम्मीद करता हूँ यार इस सेशन में तुम्हें बहुत ही ज़्यादा मस्त लगा होगा, मजा आया होगा पढ़ने में। और देखो यार प्रोग्रामिंग जो है बहुत ही आसान लैंग्वेज है, बस अगर तुम एक बार बेसिक समझ जाओगे ना तो लाइफ लॉन्ग ये बेसिक्स आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे होंगे। और ये बोर्ड एग्जाम तो छोटे मोटे एग्जाम यार आप ऐसे ही क्रैक कर लोगे, ठीक है। तो जितने भी बच्चे सीरीज के साथ जुड़े हुए हैं तो मेक श्योर कि आप कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको, आपने इसमें क्या सीखा, या फिर अपना फीडबैक दे सकते हैं, और अपने मित्रों तक शेयर करना ना भूलें, क्योंकि अंत में हमारा गोल है कि हम मैक्सिमम स्टूडेंट्स तक पहुंच पाएं, उनकी हेल्प कर पाएं। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर अभी तक नहीं है, बिकॉज काफी विद्यार्थी ऐसे हैं जो बिना सब्सक्राइब किए देख रहे हैं यार। अगर आप सब्सक्राइब करते हैं थोड़ा सा सब्सक्राइबर्स बढ़ते हैं और हमको भी मोटिवेशन मिलती है इस चीज़ से। तो मिलेंगे आप सभी से अगली वीडियो में, उसमें हम बात करेंगे दैट इज लिस्ट फंक्शंस के बारे में बात की जाएगी।